नमस्कार दोस्तों, एक जानवर भी अपने फैमिली को बचाने के लिए अपना सब कुछ डाव पर डगा देता है, जिसका उदारन कई सारे वीडियो हम लग सोशेल मीडिया पे देखते हैं, ऐसे में भला वनिश्य क्यों पीछे रहे हैं, तो आज में बात करने वारे हैं उस म मूवी के बारे में, अगर आप लोगों ने अभी तक द्रिश्यम 1 नहीं देखा है, तो लिंक मैंने निश्चे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दे दिया है, क्योंकि द्रिश्यम 2 की कहानी द्रिश्यम 1 से ही कंटिन्यू होता है, और आप लोगों को मूवी समझने में आसानी होगी, अगर आप लोग मेरे चैनल में नहीं हैं, तो प्लीज चैनल को सब्स्क्राइब कर दिजेए, आप लोगोंने द्रिश्यम 1 मोवी में देखा होगा की आईजी कीटा का, बेटा का, बरून का सब्स्क्राइब को पुलीस के हाथ नहीं लगा है, और छे साल के बाद भी इन्वेस्टिगेशन जारी होता है, जोर्च कुर्ति यानि की मोहलाल और उनके फैमिली के उपर पुलीस का सख हमेशा होता है, जोर्च अपने फैमिली के साथ एक नॉर्मल लाइफ गुजार रहा होता है, वो एक मूवी ठेटर का मालिक बन जाता है और अपना फ्लिंग भी प्रडिस करना चाता है, पर जोर्च की बेटी अंजु को हर हमेशा बरुन के कतल के केस में पुलीस आकर पकर लेने का डर रहता है, तो इसकी वज़े से वो इपिनेप्सी की मरेश भी बन जाती है, एक दिन पैसे के लालच में एक आत्मी ने बरुन उनके बॉड़ी को जोर्च ने अंडर कंस्रॉक्शन पुलीस स्टेशन में दफनाया है पॉल के इंफोर्मेशन देता है, इसकी वज़े से पुलीस आक्शन में आ जाता है, अब क्या जोर्च अपना और अपना फैमिली को उस क्राइम से केस से बचाएंगे जो उन लोगों प्रेशर में आकर किया था, ये जादने के लिए आप मुवी देखिए तो आप लोगों के खोश हो जाएंगे, ये एक क्राइम थ्रिलर मुवी है और इसका स्टोरी बहुत ही बढ़िया है, मुवी आप लोगों का ध्यान अपने और खिशने में कामिया भी होता है, कहानी प इस बार भी सभी कलाकारों ने अपना अपना काम बहुत अच्छी तरीके से लिवाया है, ये मुवी देखकर आप लोगों को लगेगा कि जॉर्च और उनका फैमिली का गेम एंड, बीच बीच में आप लोगों को लगेगा कि अभी जॉर्च को पकड़ लेगी पुलिस, प अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर दिजे और ज्यादे से ज्यादा लाइक भी कर दिजे, आज के लिए इतना ही मिलती हूँ अगर नेक्स वीडियो पे, तिल दिन टेक के बाई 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 शाहिन नारा